हे गाइस welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही सुंदर सा Trouser और sleeves का डिज़ाइन शेयर करूंगी। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 2.5 इंच चौड़ी कपड़े की एक पट्टी काटी है और बीच में से इसे मैंने फ़ोल्ड कर लिया है और आधा इंच की दूरी पर मैंने इस तरह से सिलाई लगा दी है। बिल्कुल बारीक बकिए से मैंने यहाँ पर सीधी सिलाई लगाई है। यहाँ से मैंने इसको बंद कर दिया है और अब साइड से मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा इसका काट लिया है। अब हम इसको किसी नुकीली चीज़ की मदद से इस तरह सीधा कर लेंगे। ये देखिए, तो इस तरह से एक मोटी डोरी जैसी हमारे पास बन जाएगी। अब हमें इसके अंदर बीड्स डालने हैं। तो यहाँ पर मेरे पास मीडियम साइज़ के बीड्स हैं। अगर आपको बड़े बीड्स डालने हैं तो आप थोड़ी सी और मोटी डोरी बनाइएगा। अब इस तरह से हमें बीड्स के दोनों तरफ से इस डोरी को बांध देना है, जिससे कि एक टॉफ़ी जैसा आकार हमारे पास बन जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल मैचिंग धागे से हमें इसको दोनों तरफ से बांधना है। तो इस तरह से मैंने इसको दोनों तरफ से अच्छे से बांध लिया है। बिल्कुल मजबूती से हम इसको सुई से अच्छे से सिल देंगे ताकि ये धोने पर भी निकले नहीं। अब इसके दोनों तरफ मैंने तकरीबन 1.5 इंच की डोरी छोड़ दी है और इस तरह से एक टॉफ़ी जैसी शेप मैंने बना ली है। बिल्कुल इसी तरह से हम बाकी की सभी शेप्स को भी बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने सभी शेप्स को बना लिया है और अब हमें यहाँ पर स्क्वायर पीसेस लेने हैं दो इंच बाय दो इंच के और इस तरह से इन्हें फोल्ड करके हमें ट्रायंगुलर शेप देनी है। बिल्कुल इसी तरह से हमें सभी ट्रायंगल्स को बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए, इस तरह। अब हमें एक न्यूज़पेपर का टुकड़ा या किसी भी रफ़ पेपर का टुकड़ा लेना है और इस तरह से इसे हमें बीच में से फोल्ड करके एक क्रीज बना लेनी है। अब हम इस तरह से इसके बिल्कुल सेंटर में चौक से भी निशान लगा लेंगे और इसका सेंटर अच्छे से मार्क कर लेंगे। अब हमें फैब्रिक ट्रायंगल्स को इस तरह से न्यूज़पेपर के ऊपर रखना है कि जो ट्रायंगल्स की नोक है वो बिल्कुल इसके सेंटर में ही आए। ये जो हमने सेंटर में लाइन ड्रॉ की थी ना, बिल्कुल इसके ऊपर ही नोक आनी चाहिए और सभी ट्रायंगल्स को हमें बिल्कुल एक साथ रखना है इस तरह। बिल्कुल इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी ट्रायंगल्स को रखेंगे और इस तरह से दोनों ट्रायंगल्स की नोक आपस में टच होनी चाहिए। ये देखिए, बिल्कुल सफाई से हमें ट्रायंगल्स को यहाँ पर रख के सिल देना है। और अब इसके बीच में जो हमने टॉफ़ी जैसी शेप बनाकर तैयार की थी उन्हें इस तरह से रख के सिल देंगे।
ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से दूसरी तरफ भी हम सिलाई लगा देंगे और इन टॉफ़ी जैसी शेप्स को बिल्कुल अच्छे से अटैच कर देंगे इस तरह। अब इस तैयार पट्टी को हम प्लेन कपड़े की तीन इंच चौड़ी पट्टी के ऊपर रखेंगे और इस तरह से सिल देंगे। अब हम इस प्लेन पट्टी को इस तरह से यहाँ पर फोल्ड कर देंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। एक सिलाई हम इस पट्टी की किनारी पर भी लगा देंगे इस तरह से। अब इस तैयार बॉर्डर को अपनी बाजू या Trouser के नीचे इस तरह से उल्टा करके रखेंगे और इसकी किनारी पर हम सिलाई लगा देंगे। अब इसको सीधा करेंगे और एक यहाँ पर टॉप स्टिच लगा देंगे और इसके बाद हम इसका न्यूज़पेपर भी निकाल देंगे, जो कि बहुत ही आसानी से निकल जाएगा इस तरह। और अब हम ट्रायंगल्स की नोक को आपस में सिल देंगे इस तरह से। सुई की मदद से हम इनको अच्छे से अटैच कर देंगे। ये देखिए, इनको मैं उल्टी तरफ से सिल रही हूँ ताकि सीधी तरफ बिल्कुल भी धागे ना नज़र आएँ। ये देखिए, बहुत ही सफाई से और मज़बूती से हमें इन ट्रायंगल्स को आपस में अटैच कर देना है। ये देखिए, अच्छे से चार से पाँच बार हम इसको सिल देंगे ताकि ये धोने पर भी नहीं निकले। तो इसी तरह से बाकी के ट्रायंगल्स को भी हम अच्छे से अटैच कर देंगे। ये देखिए, इसके साथ ही design हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। इस design को आप अपने Kameez के दामन, Trouser के पौंचे या sleeves पर बना सकते हैं और आप चाहें तो इसके बीच में छोटे-छोटे मोती भी इस तरह से अटैच कर सकते हैं। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. Bye bye.